वेलकम बैक टु दे वीडियो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं यहां पे एक पॉटफोलियो है लेकिन यह वीडियो सबके काम किये क्योंकि यहां पे जो इनका टारगेट है वो है 10 एर्स में 1 CR का तो इसको एचीव करने का रोड मैप पे यहां पे हम बात करेंग इनकी जो टोटल S.I.P. mutual fund के अंदर जा रही है 17,000 की जा रही है PPF को हम यहां पे side कर रहे है क्योंकि वो 8% return मेरे काम कर नहीं है चलिए mutual fund के अगर बात करते हैं यहां पे तो टोटल 17,000 की S.I.P. जा रहे है जिसमें कैनर बैक ब्लूचिप फंड है एक्से स्मॉल के फंड ह है अब यहां पे जो यह 17,000 है उसमें से 5,000 तो सीजा सीधा लार्ज केप की जगा जा रहा है समझ लो 50000 मिट कैप लार्ज मिट कैप एंड लार्ज मिट स्मॉल कैप इन में जा रहा है और 50000 में से 5 रुपया ऐसी जगा जा रहा है जहां पे जो return होगी expected वो 14-15% की होगी जादा से जादा long term में उसके अलावा का 5000 ऐसे जगा जा रहा है जहांपे 16-17% की return होगी expected like 16% large and mid cap multi cap मान सकते हैं mid cap का 17% तक मान सकते हैं और जो अगला 5000 जा रहा है वहाँ पे 18-19% तक भी return मिल सकता है तो इस तरीके से इनका portfolio है तो overall अगर इस portfolio पे बात करें तो 17% के पास return 16-18% कह सकते हैं कि 16-18% तक return मिल सकता है return को और थोड़ा सा बढ़ाना हो तो यहाँ पे जो large cap के अंदर में जो 5000 की investment की गई है अगर उसको भी diversify कर दिया जाए इन funds के बीच में तो थोड़ी से return बढ़ेगी, volatility भी portfolio के बढ़ेगी लेकिन थोड़ी से return भी बढ़ेगी और क्योंकि long term का portfolio तो ऐसा किया जा सकता है एक जो large and mid cap fund है उसका भी अगर वैसा तो उसमें 1000 की ही SIP जा रही है लेकिन वो भी अगर इसमें बाट दिया जा तो भी थोड़ी से return को lift करने में help मिलेगी लेकिन इससे portfolio के अंदर wallet लेटे भी बढ़ेगी ये समझने की जोग रहता है अब चलिए बात करते हैं कि 17,000 रुपए की SIP से 1 करोड की value achieve करने में कितना time लगेगा 10 साल में हो सकता है या नहीं तो 17,000 की SIP हर महीने अगर करते हैं तो 10 साल में 1.04 करोड की total value के लिए हमें चाहिए 27% per annum का return समझ रहे हो जो की possible नहीं है impossible है मतलब जूठा बात यहां बोलने की ज़रूद क्या mutual fund के अंदर नहीं मिलेगा कभी नहीं मिलेगा चाहे आप एकदम small cap में ही पूरा investment करो 27% mutual fund से हासिल करना नामुमकिन है हाँ direct stock investment करते हैं तो वो मुश्किल है लेकिन यहां पे नामुमकिन है mutual fund के लिए तो पहला तो यह हमारा यहीं पे cancel हो जा रहा है कि 10 साल में 17,000 रुपै से आप एक करोर रुपै नहीं बना सकते हैं mutual funds दूसरा अगर बनाना ही हो तो क्या कर सकते हैं देखो हमारी जो expected return होनी चाहिए चलो ठीक है हम आपने पूरा को 15 का पंदर डाल दिया small cap में पूरा 15, 17 जा जितनी पूरा small cap के अंदर ही SIP कर रहें तो हम expect ऐसा कर सकते हैं कि हाँ 10 साल 12 साल में आपको 18% तक का return small cap से मिल जा क्योंकि पास में मिला है कई सारे mid cap funds ने small cap funds ने दिये हैं इतने returns इसलिए हम इतनी expectation कर रहें तो यहाँ पे 30,000 रुपै हर महीने की अगर SIP करते हो अगले 10 साल तक तो 18% परेनम का उस पे return मिलता है तो यहाँ पे आपका 1.01 करोड का value तयार हो जाता है समझ रहे हो 10 साल में 18% return के according 30,000 रुपै हर महीने SIP करनी हो चलो एक और scenario देखते हैं कि नहीं 10 साल का हमारे पास नहीं है एक limit नहीं है लेकिन पैसे की limit है कि हमें 17,000 ही invest करना है तो 17,000 हर महीने invest करके 18% पर एनम का अगर उस पे return मिल जाता है तो हमारा जो tenure है वो 13 years 13 साल अगर 10 साल से 3 साल आगे बढ़ जाते हैं तो हमारे जो corpus हो जाता है वो 1.06 करोड का हो जाता है तो ये 3 सिनारियों आपके सामने आ चुकी है and 18% एक return का ऐसा target है जो कि अगर small and mid cap investing mutual funds के अंदर की जाए long term की बात कर रहा हूं लेकर 10 साल या उससे उपर ही तो achieve किया जा सकता है 17, 18% achieve करना मुस्किल नहीं है और जो हम 18% का return माइंड में रखते हैं तो 18 की जगा अगर 17% का भी return मिलता है तो एक-दो साल आगे पीछे 17-16 भी मिलता है तो एक-दो साल आगे पीछे और हम flexible अगर timing रखते हैं तो wait करके हम अगर target achieve कर सकते हैं लेकिन अगर 27% हमको return चाहिए और मिलेगा हमें 17% का return तब तो बहुत ज्यादा आगे पीछे हो जाएगा यह बहुत ज्यादा unreal expectation हो गई तो यहां पर दो चीज़े आपको करनी होगी या तो अपनी portfolio में से large gap के अंदर जो investment जा रहे हैं उसको small cap and mid cap में transfer करेंगे तो